आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Redmi 11 Prime 5G और भाई साहब इसकी डिजाइनिंग आप देखोगे ना काफ़ी ज़्यादा तगड़ी देखने को मिल जाती है और ये 5G के अंदर भी आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपने ये मोबाइल फ़ोन खरीदा है या फिर खरीदने की सोच भी रहे हो ना, तो यार ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकती है, क्योंकि मैं इस वीडियो के अंदर आपको काफ़ी सारे ऐसे हिडन फीचर्स बताने वाला हूं जो कि इस मोबाइल को चलाने के अंदर और भी ज़्यादा यूजफुल और मज़ेदार बना देंगे। तो इनको अच्छी तरह से समझने के लिए आपका ज़रूरी है कि वीडियो को एंड तक ध्यान से देखते रहिए। हो सकता है जो मैं बताने वाला हूँ उनके अंदर एक दो आपको पता होंगे, पर ऐसे भी काफ़ी सारे हिडन फीचर्स बताने वाला हूँ जो कि आज तक आपने नहीं देखे होंगे। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के करते हैं वीडियो को स्टार्ट और आपको बताता हूँ सबसे पहला हिडन फीचर्स। तो सबसे पहले जैसे कि आपको कोई स्क्रीनशॉट लेना है ना, तो आप यहाँ पे पावर बटन वगैरह और भी काफ़ी तरीके हैं, पर मैं देखिए यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट है इसके ऊपर डबल टैप करूंगा और आपका जो स्क्रीनशॉट है वो आ जाएगा। ये देखिए स्क्रीनशॉट आ चुका है, ठीक है ना। तो आप इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, या फिर आपको फ्लैश लाइट ऑन करनी है, या फिर आपको कैलकुलेटर ओपन करना है इसे डबल टैप यहाँ पे फिंगर के ऊपर करके। तो ये सब कुछ कैसे कर सकते हो, इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे नीचे जाओगे ना तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, देखिए एडिशनल सेटिंग्स के अंदर, ये देखिए एडिशनल सेटिंग्स मिल जाएगा और यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा गेस्चर शॉर्टकट्स। अब यहाँ पे सबसे नीचे देखिए डबल टैप यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर, ठीक है ना। अब मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट का किया है तो यहाँ पे डबल आप फिंगरप्रिंट पे ऐसे डबल करोगे तो स्क्रीनशॉट आ जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे टॉर्च को कर लेता हूँ, ठीक है ना। अब यहाँ पे डबल टैप करेंगे तो यहाँ पे टॉर्च आपकी ओपन हो जाएगी। ये देखिए टॉर्च ओपन हो चुकी है। तो यहाँ से आप कुछ भी ओपन कर सकते हो, जैसे कि कैमरा ओपन करना है या फिर आपको नोटिफिकेशन को नीचे लाना है, डबल टैप कैलकुलेटर ओपन करना है, जो कुछ भी करना चाहो वो अपनी मर्जी से कर सकते हो। तो भाई साहब ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग फीचर आपको मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पर और भी काफी सारी चीजें मिल जाती है, जैसे कि लॉन्च कैमरा, यानी कि आपको डायरेक्ट कैमरा ओपन करना है, ना कि कैमरे को ओपन किए हुए। मतलब कि जैसे कि यहाँ पे अगर इसको ऑन कर लिया मैंने, ठीक है ना, तो अब डबल प्रेस करोगे आप पावर बटन को तो यहाँ पे जो कैमरा है आपका ओपन हो जाएगा, आपको कैमरे को ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पे देखिए डबल प्रेस अगर वॉल्यूम डाउन को करोगे, अगर आपकी स्क्रीन ऑफ है तो भी आपका जो यहाँ पे कैमरा है ओपन हो जाएगा। इनको एक बार ऑन करना रहता है, तो एक बार आप इसको ऑन करके आप मतलब धीरे धीरे जब चलाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यार इसको डबल टैप करेंगे तो कैमरा वगैरह ओपन होता है, तो कैमरे वगैरह का ढूंढना नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे अगर टॉर्च को आपको ओपन करना है, मतलब कहीं इमरजेंसी हो गई तो आपको कहीं पे टॉर्च को ओपन करना है ना, तो यहाँ पे ये भी कर सकते हो, double press the power button, यानी कि आप इसको ऑन कर लोगे। अब डबल प्रेस करोगे ना पावर बटन को तो आपकी ये जो फ्लैश लाइट है ऑन हो जाएगी, देख सकते हो। तो कुछ इस तरह से आप इन चीज़ों को कस्टमाइज कर सकते हो, अगर आपको करना है तो यहाँ पे टॉर्च वगैरह आप ऑन करा सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप चाहते हो कि मुझे डबल टैप करूँ तो स्क्रीन ऑफ हो जानी चाहिए और डबल टैप करते स्क्रीन ऑन हो जानी चाहिए, और या फिर दोस्तों आपको मोबाइल ऐसे मतलब उठाओगे तो भी आपकी स्क्रीन जो है ऑन हो जाएगी। इन सब के लिए आपको जाना होगा फिर से सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देखिए लॉक स्क्रीन। अब यहाँ पे एक तो रेस्ट टू वेक, इसका क्या मतलब मैं पूरा आपको डिटेल में समझाऊंगा। एक इसको आपको ऑन कर लेना है, ठीक है ना। अब ये मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए डबल टैप किया स्क्रीन ऑफ हो चुकी है, डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑन हो चुकी है, देख सकते हो आप। तो मैंने जो आपको रेस्ट टू वेक का यहाँ पे ऑन कराया उसका मतलब ये है, जैसे मैंने मोबाइल को यहाँ पे रख दिया, ठीक है ना, मोबाइल को यहाँ पे सिंपली रख रखा है। अब आपको कुछ नहीं करना, बस मोबाइल को ऐसे उठाना है। अब मैंने जैसे मोबाइल को उठाया आपकी जो स्क्रीन है ऑन हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आपकी जो स्क्रीन है ऑन हो जाएगी, आपको कोई भी बटन वगैरह प्रेस नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कि आप इधर जाते हो तो यहाँ पे देखिए गूगल ओपन हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप गूगल को ऑफ करना चाहते हो या फिर यहाँ पर कुछ और चीज़ें देखना चाहते हो तो इन सबको ऑफ वगैरह कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और मोर के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए स्क्रीन यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे कि मैं ऐप वर्ल्ड को कर लेता हूँ, अब दिखाता हूँ यहाँ पे क्या आएगा, मैं दिखाता हूँ। ये देखिए अब यहाँ पे सारे ऐप्स वगैरह आ जाएंगे, यहाँ पे पूरी डिटेल वगैरह आपके मतलब काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती है पूरे दिन के मोबाइल की। तो आप इनको रखना चाहो तो इनको रख सकते हो और इनको भी आपको हटाना है तो आपको ऐसे सिंपली करना है और ऐसे मोर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे नन कर दीजिए, ठीक है ना। अब मैं दिखा सकता हूँ आपको, देखिए कुछ भी नहीं है। तो कुछ इस तरह से आप इन चीज़ों को हटा सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने सुना होगा कि हमारा जो Redmi 11 Prime 5G है ना, इसके अंदर 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाती है। और भाई साहब 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के अंदर आपका मोबाइल बहुत ही ज़्यादा तगड़ा चलता है, स्पीड से चलता है। और 60 हर्ट्ज 90 हर्ट्ज में क्या ज़्यादा डिफरेंस है वो भी मैं पूरी डिटेल में आपको समझाता हूँ। इसके लिए आपको चलना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर जाना है। अब यहाँ पे मैं उससे पहले कुछ चीज़ें बताता हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकती है। जैसे कि आप नाइट में मोबाइल को ज़्यादा यूज़ करते हो तो यहाँ पे डार्क मोड आपको करना चाहिए, मोबाइल पूरा ब्लैक हो जाएगा, मोबाइल काफ़ी अच्छा भी लगता है और उससे बैटरी भी ड्रेन कम होती है। और आप चाहते हो कि मतलब रात को ऑटोमेटिक डार्क मोड होना चाहिए और दिन में लाइट मोड हो जाना चाहिए, तो आप यहाँ पे मॉड्यूल भी शेड्यूल भी कर सकते हो, देखिए अपनी मर्जी से कर सकते हो। और डार्क मोड के काफ़ी सारे ऑप्शंस भी हैं, यहाँ पे इसको एडजस्ट कर सकते हो अपनी मर्जी से, जैसे भी एडजस्ट करना चाहो। अभी मैं फिलहाल के लिए लाइट मोड करता हूँ अपनी वीडियो के लिए। और यहाँ पे देखिए रीडिंग मोड, अगर आप कुछ भी बुक्स वगैरह पढ़ रहे हो तो यहाँ पे इसको ऑन कर लेना है, इससे आपकी आंखें जो है ना ख़राब नहीं होगी। मोबाइल के अंदर अगर आप चैटिंग वगैरह भी कर रहे हो तो भी आपको कर लेना है। यहाँ पे देखिए ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको जो भी करना है। तो यहाँ पे अगर चैटिंग वगैरह आप ज़्यादा करते हो तो आपको इसको ऑन कर लेना है, क्योंकि इससे आपकी जो इसके आंखें हैं ना ख़राब नहीं होंगी। और यहाँ पे देखिए रिफ्रेश रेट, अब यहाँ पे अभी मैंने सिक्सटी एज कर लेकर रखा है तो भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चल रहा है। अगर आप नाइन्टी एज पे कर लेते हो तो भाई साहब आपकी जो टच है ना काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से वर्क करती है, काफ़ी स्मूथ चलता है। पर नाइन्टी हर्ट्ज के अंदर बैटरी थोड़ी सी ड्रेन ज़्यादा होती है, तो अगर आपको बैटरी से कोई इश्यू नहीं है तो आप नाइन्टी हर्ट्ज पे रख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलेगी। और नहीं तो आपको सिक्सटी हर्ट्ज पर ही रखना चाहिए अगर आपकी बैटरी थोड़ी ड्रेन ज़्यादा होती है। तो इसका मतलब ये है कि आपका कोई ज़रूरी काम है तो आपको नाइन्टी हर्ट्ज पे कर लेना, नहीं तो आपको नॉर्मली सिक्सटी हर्ट्ज पर ही रखना चाहिए। और अगर बैक जाओगे तो यहाँ पे फ़ॉन्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आपकी जो फ़ॉन्ट होती है ना वो यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हो अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन है। काफ़ी अच्छी अच्छी फ़ॉन्ट्स यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और जो टेक्स्ट की साइज है उसको भी आप बड़ा कर सकते हो, देखिए जितने भी बड़ा करना चाहते हो उतना कर सकते हो, स्मॉल या फिर छोटे करने चाहो तो छोटे भी कर सकते हो, जैसे भी आपकी मर्जी है इनको रख सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आपके जो आइकन्स है ना, सेटिंग्स वगैरह, जितने भी लोगो जितने भी ऐप्स हैं, इनकी साइज को बड़ा या छोटा करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो। इसके लिए आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है और यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको मोर के ऊपर जाना है, ठीक है ना। मोर के ऊपर जाने के बाद ये देखिए आइकन साइज। अब आइकन साइज को आप बड़ा कर सकते हो, देखिए जितना बड़ा करना है, या फिर मैं छोटा भी कर सकता हूँ। देखिए छोटे करने हैं छोटे कर लीजिए, आपको जैसे भी पसंद है छोटे बड़े वैसे रख सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप चाहते हो कि जैसे कि आप इधर करते हो तो यहाँ पे जो आपका नोटिफिकेशन बाहर आ जाता है और इधर देखिए तो आपके यहाँ पे अलग अलग आते हैं। तो आप चाहते हो कि यार मुझे तो मेरे पहले जैसे ही चाहिए कि मतलब इधर से करूँ या इधर से करूँ तो मेरे दोनों एक साथ में आ जाने चाहिए, या फिर आपको बैटरी के परसेंटेज वगैरह देखने हैं, बैटरी के स्टाइल वगैरह चेंज करनी है ऊपर, वो सब कुछ कैसे कर सकते हो। उसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे जाने के बाद ये देखिए नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर, यहाँ पे जाओगे ना तो यहाँ पे आपको देखिए कंट्रोल सेंटर स्टाइल के ऊपर जाना है। अभी न्यू वर्जन के अंदर कर रखा है, आप ओल्ड वर्जन के अंदर कीजिए। अब यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जो आपका ओल्ड वर्जन है वो आ चुका है। आपको मतलब कहीं पर भी ऐसे करोगे तो आपका नोटिफिकेशन बाहर आ जाएगा। तो आप न्यू वर्जन या ओल्ड वर्जन वो अपनी मर्जी से रख सकते हो। और यहाँ पे नीचे जाना है, स्टेटस बार का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए काफी सारी चीजें हैं, जैसे कि शो कनेक्शन स्पीड, यानी कि इसको ऑन करते हो तो आपकी जो इंटरनेट की स्पीड होती है वो ऊपर शो हो जाएगी कि कितनी एमबी पर सेकंड आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो चल रहा है। और जो बैटरी है यहाँ पे देखिए बैटरी के परसेंटेज जो है वो अंदर दिखाने हैं या बाहर दिखाने, वो अपनी मर्जी से सेट कर सकते हो, या फिर आपको बैटरी के परसेंटेज दिखाने ही नहीं है तो कुछ इस तरह से कर सकते हो। तो ये चीज़ें जो है ना मतलब छोटी छोटी चीज़ें काफ़ी मज़ेदार बना देती है अपने मोबाइल को। और यहाँ पे नोच का ऑप्शन मिल जाता है, आप मतलब यहाँ पे हाइड करना चाहते हो नोच को या फिर नहीं करना चाहते हो, वो अपनी मर्जी से यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे रिसेंट ऐप देखते हो तो कुछ इस तरह से है, आप इनका मतलब चेंज करना चाहते हो इन सभी को तो कैसे कर सकते हो। इसके लिए आपको स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है, होम सेटिंग्स के अंदर जाना है, मोर के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स, अब यहाँ पे कुछ अभी इस तरह से है तो आप इनको हॉरिजॉन्टल भी कर सकते हो। मैं अब दिखाता हूँ आपको, ये देखिए हॉरिजॉन्टल हो चुके हैं। तो आपको मतलब जैसा अच्छा लगता है हॉरिजॉन्टल या वर्टिकली, जैसे भी आप रखना चाहते हो वैसे रख सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको कुछ कैमरा से रिलेटेड बता देता हूँ, कैमरा के कुछ सेटिंग्स समझा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे जब कैमरा के अंदर आप जाते हो ना तो यहाँ पर देखिए प्रो का ऑप्शन मिल जाता है। और भाई साहब प्रो के अंदर जो फोटो क्लिक होती है काफी नेक्स्ट लेवल होती है। तो आप जब भी कोई फोटो खींचो तो एक बार प्रो के अंदर जरूर ट्राई करना। और वीडियो के अंदर यहाँ पे बताऊँ तो ये वीडियो के अंदर जैसे कि आपको यहाँ पे एक हज़ार अस्सी के अंदर आप थर्टी एफ पी एस के अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी अच्छी क्वालिटी दिखेगी। अगर आपको कम एम बी के अंदर रिकॉर्ड करनी है तो आपको यहाँ पे सात सौ बीस के ऊपर कर लेना है। यहाँ पे आपकी जो एम बी है ना वो काफ़ी कम हो जाएगी। और फोटो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो, एच डी आर को ऑन कर सकते हो, इससे काफ़ी अच्छी फोटो आ जाती है। ए आई को भी आप ऑन कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे पोर्ट्रेट के अंदर फोटो लेनी होगी आपको, जब भी मतलब लेना तो पोर्ट्रेट के अंदर जरूर लेना, क्योंकि यहाँ पे पीछे सब कुछ ब्लर हो जाएगा। और यहाँ पे ब्लर को आप कम ज़्यादा कर सकते हो कि ब्लर आपको कम रखना है ज़्यादा रखना है, वो अपनी मर्जी से रख सकते हो। पीछे सब कुछ ब्लर हो जाएगा और आपकी फोटो काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और जब आप मोर के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि नाइट मोड, यानी कि आप जब भी रात को फोटो खींचते हो तो नाइट मोड के अंदर यहाँ पे लेके खींचना होगा, क्योंकि अगर पीछे अंधेरा भी होगा तो काफ़ी ज़्यादा उजाला हो जाएगा। तो नाइट मोड का इस्तेमाल जरूर करना कभी।
और आपने सोचा होगा कि यार 50 मेगापिक्सल का कैमरा है पर इतनी अच्छी फोटो नहीं आती, तो आपको क्या करना है, 50 मेगापिक्सल को अब यहाँ पे 50 मेगापिक्सल की फोटो लेनी है, तभी वो 50 मेगापिक्सल की आती है, नहीं तो वो नॉर्मल फोटो रहती है। तो यहाँ पे यहाँ पे मोर के ऊपर जाके 50 मेगापिक्सल की भी आप फोटो ले सकते हो। शॉर्ट वीडियो का ऑप्शन मिल जाता है, पेनोरमा डॉक्यूमेंट और भी काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती है। तो यहाँ पे आप इन सभी का यूज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कि आपके जो नीचे के बटन्स वगैरह है इनको हाइड करना चाहते हो, एकदम आईफोन की तरह बनाना चाहते हो, क्योंकि पहले से आईफोन की तरह है इसकी डिजाइनिंग, तो एकदम इजीली बना सकते हो, बटन वगैरह हाइड कर सकते हो। इसके लिए आपको मोर के ऊपर यहाँ पे जाना है, यहाँ पे मोर के ऊपर करना है, सिस्टम नेविगेशन के ऊपर जाना है और यहाँ पे गेस्चर्स के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि भाई यहाँ पे बटन हाइड हो जाएंगे तो आप चलाओगे कैसे, तो यहाँ पे लर्न के ऊपर आप सीख भी सकते हो, पर तुम्हारा भाई कम का मैं सिखा देता हूँ आपको। नोट नाउ पे करना है। अब यहाँ पे देखिए बटन नीचे हाइड हो चुके हैं। अब बैक वगैरह कैसे जाओगे, इधर से करेंगे यहाँ बैक चला जाएगा, इधर से करोगे बैक चला जाएगा और यहाँ पे रिसेंट शेप्स वगैरह आ जाएंगे। तो कुछ इस तरह से आप आसानी से इसको चला सकते हो और काफ़ी मज़ा भी आता है बैक वगैरह जाने में। तो कुछ इस तरह से आप इसका मज़ा ले सकते हो। और यहाँ पे अगर फिर से बटन चाहिए तो यहाँ पे बटन्स भी आप कर सकते हो। देखिए बटन्स आ चुके हैं। तो इन चीज़ों को आप अपनी मर्जी से कस्टमाइज़ कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर आप इनको यूज़ करोगे ना, जैसे कि लॉन्ग प्रेस बैक बटन, यानी कि जो बैक बटन है इसको आप लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट आ जाएगा, या फिर आपको देखिए क्लोज करंट ऐप जो ऐप ओपन होगा वो क्लोज हो जाएगा। टॉर्च को ऑन करना है, मतलब यहाँ पे जितने भी यहाँ पे बटन है ना आपके तीनों, इन तीनों के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। आप अलग अलग को सेट कर सकते हो कि इससे मैं स्क्रीनशॉट ले लूंगा, इससे मैं कैलकुलेटर ओपन कर लूंगा, ताकि यहाँ पे आसान हो जाएगा मोबाइल को चलाना है। यहाँ पे जो ज़्यादा ऐप यूज़ करते हो वो यहाँ पे सेट कर सकते हो। तो भाई साहब ये फीचर काफ़ी तगड़ा है, इसके लिए वीडियो को लाइक तो बनता ही है। चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आपके कुछ वायरस वगैरह घुस जाते हैं अपने मोबाइल के अंदर, तो आप उनको कैसे क्लियर कर सकते हो। जैसे कि रिसेंट ऐप्स के अंदर जाना है, यहाँ पे सिक्योरिटी स्कैन का भी ऑप्शन मिल जाता है और क्लीनर का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको अलाउ इसको कर देना है। और यहाँ पे देखिए आपके जो वायरस वगैरह हैं, जो फालतू की चीज़ें हैं वो यहाँ पे आ चुकी है। और यहाँ पे क्लीन अप करोगे तो जो मतलब आपके वायरस वगैरह था वो यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हो। और यहाँ पे सिक्योरिटी स्कैन के ऊपर जाकर यहाँ पर भी आप इसको कर सकते हो, यहाँ पे एग्री कर लेना है। और यहाँ पे जितने भी आपके मतलब फालतू की चीज़ें वगैरह होगी आपके मोबाइल को एकदम साफ कर देगा। तो कुछ इस तरह से आप इन चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हो और अपने जो वायरस वगैरह है उनको डिलीट कर सकते हो। यहाँ पे देखिए ये काफ़ी ईजी हो जाता है। तो कुछ इस तरह से आपको और यहाँ पे बता भी देगा कि ये जो आपकी ऐप है वो हार्मफुल है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि यहाँ पे ऐप्स है, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, ये देखिए कैमरा के अंदर यहाँ पे सब कुछ ब्लर हो चुका है, मतलब कुछ भी दिख रहा नहीं है। जैसे कि यहाँ पे और सभी ऐप्स के अंदर सेटिंग्स वगैरह सब कुछ दिख रहा है, जितने भी कुछ अंदर होता है ये देखिए पूरा सब कुछ दिख जाता है, पर इसके अंदर मैंने ब्लर कर रखा है। तो आप सोच रहे होंगे कि यार ये सभी के अंदर मतलब मैं गैलरी के अंदर ऐसे करना चाहूँ तो कैसे कर सकता हूँ। तो इसके लिए आपको फिर से यहाँ पे जाना है मोर के अंदर, और यहाँ पे सबसे नीचे जाना है और यहाँ पे देखिए ब्लर ऐप प्रवेश, तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऐप्स आ जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ अभी दिखाता हूँ, मैं देखिए मैंने सिर्फ कैमरा को ऑन कर रखा है। तो आप यहाँ पे किसी भी ऐप को ऑन कर सकते हो, फिर उस ऐप के ऊपर ब्लर हो जाएगा। यहाँ पे आप अगर रिसेंट ऐप्स वगैरह में देखोगे तो कुछ भी नहीं दिखेगा। आप अपनी मर्जी से इनको कर सकते हो जिस भी ऐप के अंदर आपको ब्लर कराना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप चाहते हो कि यार मेरे पास पूरी डिटेल रहनी चाहिए, पूरी हिस्ट्री रहनी चाहिए अपने मोबाइल की, कि यार मैं मतलब कब कब यूज़ करता हूँ, क्या क्या यूज़ किया है, कितनी बार मोबाइल को अनलॉक किया है, कौन कौन से ऐप को ज़्यादा यूज़ किया है और पूरे दिन में कितने घंटे तक यूज़ करता हूँ। तो भाई साहब पूरी डिटेल आपके मोबाइल के अंदर रहती है। इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पर देखिए digital wellbeing and parental control, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए मैंने 7 बार अनलॉक किया है क्योंकि मोबाइल अभी एकदम नया है मेरे पास तो, और 2 नोटिफिकेशन है। 14 मिनट के लिए मैंने मोबाइल को यूज़ किया है। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए मैंने 14 मिनट के लिए यूज़ किया है। तो यहाँ पे एक दिन नहीं मतलब पूरे एक महीने की डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हो और कौन कौन से ऐप यूज़ किए हैं वो भी यहाँ पर शो हो रहा है। तो यार ये आपको ध्यान में होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका जो कीमती समय है आप कहाँ पर बिता रहे हो, तो एक बार आप जाकर ज़रूर देखना यहाँ पर। और दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है इसलिए मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करना चाहूँगा। तो आपको इनमें से सबसे अच्छा कौन सा लगा वो कमेंट करके ज़रूर बताना है। और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो यार लाइक ज़रूर कर देना, और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट या डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, आप मुझे पूछ सकते हो। तो दोस्तों यार वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।